अब आइए हम देखते हैं कि वर्तमान में विदेशी विनिमय दर का निर्धारण हमारे देश में किस प्रकार किया जाता है। हमने देखा कि दो तरीके की ये दरें लागू हो सकती हैं, या तो स्थिर विनिमय दर के आधार पर या फिर लोचशील विनिमय दर के आधार पर। लेकिन अगर हम अपने देश की बात करें तो यहाँ पर हम विदेशी विनिमय दर के निर्धारण के लिए दो तरह की शक्तियों का प्रयोग करते हैं। एक तो हम मांग की शक्तियों का प्रयोग करते हैं और दूसरा पूर्ति की शक्तियों का प्रयोग करते हैं। सबसे पहले हम जानें कि अगर हम मांग की शक्तियों का प्रयोग करते हैं तो उसके अंतर्गत कौन-कौन सी दशाएँ बन सकती हैं। जब हम बात करते हैं विदेशी विनिमय मांग की, तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि किसी भी देश की विदेशी विनिमय मांग तीन चीज़ों पर निर्भर करती है। एक तो आयात की मात्रा, दूसरा विदेशी ऋण और तीसरा विदेशी सहायता पर निर्भरता। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जहाँ जिन देशों में आयात अधिक है, निर्यात कम है, वहाँ पर विदेशी मुद्रा की कमी होती है। इसलिए क्योंकि जो भंडार होते हैं मुद्रा के, विदेशी मुद्रा के, वो जाते अधिक हैं, वो, वो दूसरे देशों में चले जाते हैं, लेकिन निर्यात कम होते हैं, यानी बेचे कम जाते हैं दूसरे देशों में सामान, तो फिर उस देश में विदेश की मुद्रा आती कम है। दूसरा हम देखते हैं कि विदेशी ऋण कितना है, यानी विदेशों से प्राप्त ऋण कितना है, क्योंकि अगर हम विदेशों से ऋण लेंगे तो विदेशी ऋण के रूप में भी हमको विदेशी मुद्रा ही प्राप्त होगी। और एक बात हम देखते हैं कि विदेशी सहायता, विदेशों से जो हमको आय प्राप्त हो रही है वो ऋण के रूप में भी हो सकती है, हमने लोन लिया है, ब्याज सहित हम उसको पे करेंगे, या एक कंडीशन बनती है कि सहायता के रूप में भी हम कई बार देखते हैं कि किसी भी प्रकार की कोई दशाएँ ऐसी निर्मित हो जाती है, भूकंप, बाढ़ या अन्य किसी प्रकार की, जिसमें देश को, एक देश को दूसरा देश आर्थिक सहायता प्रदान करता है, लेकिन किसी न किसी रूप में विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है। दूसरी महत्वपूर्ण बात कि अगर हम विदेशी मुद्रा की बात करते हैं तो ये एक ऐसा हथियार है जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रवेश के मार्ग खोलता है। अगर किसी देश के पास विदेशी मुद्रा का भंडार नहीं है, विदेशी मुद्रा नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में या विदेशी बाजार में प्रवेश कर ही नहीं सकता। अब इन्हीं मुद्रा को अगर हम मांग से कोरिलेट कर दें तो हम देखते हैं कि जिस देश की मुद्रा की मांग बहुत अधिक होती है उसकी कीमतें भी अधिक होती है। इसके विपरीत जिस देश की मुद्रा की मांग कम होती है उसकी कीमतें भी कम होती है।
ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होते हैं वो डॉलर में होते हैं। इसीलिए हमने देखा कि डॉलर को अंतर्राष्ट्रीय करेंसी, इंटरनेशनल करेंसी मान लिया गया और हम देखते हैं कि हमेशा उसकी जो वैल्यू होती है वो बढ़ी हुई रहती है। कैसे इसमें उच्चावचन होते हैं, कैसे कमी वृद्धि होती है, इस पूरी प्रक्रिया को आइए एक उदाहरण और ग्राफ के द्वारा और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
यदि भारतीय रुपए के मुकाबले अमेरिकी डॉलर का मूल्य बढ़ जाता है तो इससे भारतीयों के लिए अमेरिकी वस्तुएँ महँगी हो जाएँगी। यानी कि भारत के अमेरिका से आयात कम हो जाएँगे और भारत में डॉलर की मांग कम हो जाएगी। दूसरी ओर अगर रुपए की तुलना में डॉलर सस्ता हो जाता है तो भारत के लिए अमेरिकी वस्तुएँ सस्ती हो जाएँगी और इसके फलस्वरूप भारत के अमेरिका से आयात बढ़ जाएँगे। अब आयातों में वृद्धि से भारत में डॉलर की मांग बढ़ जाएगी, यानी कि विदेशी मुद्रा की मांग वक्र का ढाल ऋणात्मक होता है। या हम कह सकते हैं कि विदेशी विनिमय की मांग वक्र बाएँ से दाएँ नीचे की ओर झुकी हुई होती है। विदेशी विनिमय की मांग अन्य कई कारणों से हो सकती है, जैसे विदेशी मुद्रा की मांग वस्तु और सेवाओं के लिए की जाती है, या विदेशी मुद्रा की मांग विदेशी कंपनियों के बॉन्ड्स अंश पत्र में निवेश करने के लिए की जाती है, या देश के लोगों द्वारा विदेश में शिक्षा प्राप्त करने, भ्रमण करने, इनके लिए भी की जा सकती है, विदेशी विनियोगों के लिए भी की जा सकती है, या हस्तांतरण भुगतानों तथा उपहारों के लिए भी की जा सकती है। इस रेखा चित्र में हम देख रहे हैं कि विदेशी विनिमय के मांग वक्र को प्रदर्शित करता हुआ एक ढाल ऋणात्मक है। इस चित्र में हम देखते हैं कि ओ एक्स अक्ष पर विदेशी विनिमय की मांग तथा ओ वाई अक्ष पर विदेशी विनिमय की दर को दिखाया गया है। यहाँ हम एक डी डी वक्र भी देख रहे हैं जो कि विदेशी विनिमय का मांग वक्र है और ये बताता है कि ऊँची विनिमय दर पर ओ आर विदेशी विनिमय की मांग ओ डी कम की जाती है तथा नीची विनिमय दर ओ आर वन पर विदेशी विनिमय की मांग ओ डी वन अधिक की जाती है। इस प्रकार विदेशी विनिमय की मांग एवं विनिमय दर में विपरीत संबंध होता है।
और दूसरे पक्ष की अगर हम बात करें तो वो है पूर्ति, यानी अगर हम विदेशी विनिमय दर के निर्धारण के लिए पूर्ति पक्ष का प्रयोग करें तो सबसे पहले हमको ये देखना होगा कि वास्तव में विदेशी मुद्रा की पूर्ति होती कहाँ-कहाँ से है। सबसे पहली बात तो विदेशी मुद्रा का मुख्य स्रोत है दूसरे देशों द्वारा हमारे देश से खरीदे गए वस्तु की जो कीमतें, या कुल मिलाकर हम कहें तो निर्यात व्यापार सबसे महत्वपूर्ण स्रोत होता है विदेशी मुद्रा की प्राप्ति का। दूसरा हम देखते हैं कि देश में विदेश द्वारा किए गए जो निवेश होते हैं वो भी हमको विदेशी मुद्रा प्रदान करते हैं। भुगतान संतुलन से संबंधित अध्याय में हमने देखा था कि अगर हमारे देश का भुगतान संतुलन बहुत अच्छा बना हुआ है तो ये अर्थव्यवस्था पर एक अनुकूल प्रभाव डालता है। ब्याज दरें अगर बढ़ी हुई हैं, राजनीतिक स्थिरता अगर बनी हुई है, तो ये एक ऐसी स्थिति को जन्म देता है जिससे विदेशी विनियोजक जो है वो हमारे देश में निवेश करते हैं और इससे हमको विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है। दूसरा, विदेशी ऋण अगर हम लेते हैं तो हालांकि वो ऋण के रूप में हमारे पास आता है, लेकिन कहीं ना कहीं से विदेशी मुद्रा तो आती है। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि कई बार विदेशों से जो उपहार की प्राप्ति होती है या सहायता के रूप में जो राशि प्राप्त होती है वो भी कहीं ना कहीं विदेशी मुद्रा की आपूर्ति ही कहलाते हैं। अब अगर हम इनके आधार पर विनिमय दरों के निर्धारण की बात करें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि विदेशी विनिमय की पूर्ति और विनिमय दर दोनों में किस तरह से एक डायरेक्ट कनेक्शन, प्रत्यक्ष संबंध होता है। किस तरह से प्रत्यक्ष संबंध हम कह सकते हैं? यहाँ हम देखते हैं कि विदेशी विनिमय दर बढ़ने से विदेशी मुद्रा की पूर्ति बढ़ जाती है और दूसरा हम देखते हैं कि विदेशी विनिमय दर कम हो जाने या घट जाने पर विदेशी मुद्रा की पूर्ति भी घट जाती है। कैसे ये संभव हो पाता है, क्या है इसकी पूरी प्रक्रिया, आइए इसको एक ग्राफ के माध्यम से और अच्छे से समझने का प्रयास करें।
विदेशी विनिमय की पूर्ति के संबंध में हम देखते हैं कि सामान्यतः विदेशी विनिमय की पूर्ति और विनिमय दर में प्रत्यक्ष संबंध होता है, यानी कि विनिमय दर बढ़ने पर विदेशी मुद्रा की पूर्ति बढ़ती है और विनिमय दर कम होने पर विदेशी मुद्रा की पूर्ति कम हो जाती है। यही कारण है कि विदेशी मुद्रा की पूर्ति वक्र का ढाल धनात्मक होता है, यानी नीचे से ऊपर की ओर उठा हुआ होता है। इसका कारण ये है कि जब विनिमय दर ऊंची होगी तो निर्यात अधिक किए जाएंगे और विदेशी मुद्रा की अधिक पूर्ति होगी, और इसके विपरीत अगर विनिमय दर कम होगी तो निर्यात कम होंगे और इसके परिणाम स्वरूप विदेशी मुद्रा की पूर्ति कम होगी। आइए इसे एक रेखा चित्र के द्वारा समझें। इस रेखा चित्र में हम देख रहे हैं कि विदेशी विनिमय के पूर्ति वक्र को का जो ढाल है वो बाएं से दाएं ऊपर की ओर है।
इस चित्र में ओ एक्स अक्ष पर विदेशी विनिमय की पूर्ति और ओ वाई अक्ष पर विदेशी विनिमय की दर को दिखाया गया है। यहाँ हमको एक एस एस वक्र भी दिखाई दे रहा है, जो कि विदेशी विनिमय की पूर्ति का वक्र है। इससे यह स्पष्ट हो जा रहा है कि विदेशी विनिमय की पूर्ति एवं विनिमय की दर में प्रत्यक्ष संबंध होता है। विनिमय की संतुलित दर यानी वह दर जिस पर विदेशी विनिमय की मांग और पूर्ति बराबर हो जाती है। इसे हम एक रेखा चित्र की सहायता से आसानी से समझ सकते हैं। इस रेखा चित्र में हम देख रहे हैं कि ओ एक्स अक्ष पर विदेशी विनिमय और ओ वाई अक्ष पर विनिमय दर को दिखाया गया है। डी डी एवं एस एस क्रमशः विदेशी विनिमय मांग वक्र एवं पूर्ति वक्र हैं। चित्र से स्पष्ट है कि ई बिंदु पर विदेशी मुद्रा की मांग व पूर्ति वक्र एक दूसरे को काट रहे हैं, यानी ओ आर और ई क्यू संतुलित विनिमय दर हैं। अब क्योंकि इस पर विदेशी विनिमय की मांग और पूर्ति दोनों बराबर हैं, यदि विनिमय दर ओ आर वन है तो ये माना जाएगा कि विदेशी विनिमय की पूर्ति मांग से अधिक है, जिससे विनिमय दर कम होकर फिर से ओ आर हो जाएगी। और अगर इसके विपरीत विनिमय दर ओ आर टू है तो इस पर मांग पूर्ति से अधिक है, जिससे विनिमय दर बढ़कर फिर से ओ आर हो जाती है। इस प्रकार संतुलित विनिमय दर ओ आर और ई क्यू होगी। प्रतिबंधित या तैरती हुई विनिमय दर प्रणाली के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं विदेशी निवेशों का प्रवाह विनिमय दरों में निरंतर होने वाले उच्चावचनों से प्रतिकूल रूप में प्रभावित होता है। इसी समस्या के समाधान के लिए 18 दिसंबर 1971 को स्मिथसोनियन समझौता किया गया। इस समझौते द्वारा विनिमय समता के दोनों ओर उतार चढ़ाव की पट्टी को एक प्रतिशत से दो दशमलव दो पाँच प्रतिशत तक बढ़ा दिया गया। 12 फरवरी 1973 को अमेरिकी डॉलर के अवमूल्यन के बाद स्मिथसोनियन समझौता टूट गया। जनवरी 1976 में जमैका समझौते के बाद अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अधीन तैरती विनिमय दर की व्यवस्था का आरंभ हुआ। तैरती विनिमय दर प्रणाली वास्तव में स्वतंत्र लोचपूर्ण विनिमय दर प्रणाली नहीं थी, बल्कि यह एक प्रतिबंधित तैरती विनिमय दर प्रणाली थी, जिसके अंतर्गत विभिन्न देशों के मौद्रिक प्रशासन को यह ज़िम्मेदारी दी गई थी कि वे विनिमय दरों का दीर्घकालीन प्रवृत्ति को प्रभावित किए बिना विनिमय दर के अल्पकालीन उतार चढ़ाव को दूर करें।
इस प्रतिबंधित तैरती प्रणाली में जहाँ एक ओर देश को स्थिर विनिमय दरों से होने वाले लाभ को प्राप्त करने का अवसर दिया गया, वहीं दूसरी ओर देश के भुगतान संतुलन के असंतुलनों को समायोजित करने के लिए लोचशीलता बनाए रखने का भी अवसर दिया गया। प्रतिबंधित तैरती प्रणाली के अंतर्गत विदेशी विनिमय कोषों का प्रयोग करते हुए विनिमय दर के दीर्घकालीन झुकाव को प्रभावित किए बिना विनिमय दर के अल्पकालिक उतार चढ़ाव को कम करने में सफलता मिलती है। स्वच्छ एवं गंदी तैरती प्रणालियाँ। पहला, स्वच्छ तैरती प्रणाली में विनिमय दर को मांग एवं पूर्ति की स्वतंत्र बाजार शक्तियों के द्वारा निर्धारित होने दिया जाता है। इसमें मौद्रिक प्रशासन हस्तक्षेप नहीं करता और विदेशी विनिमय बाजार बिना किसी हस्तक्षेप के स्वतः ही मांग एवं पूर्ति में समायोजन कर लेता है। दूसरा, गंदी तैरती प्रणाली में देश का मौद्रिक प्रशासन कीलक क्रियाओं के द्वारा विनिमय दर के उतार चढ़ाव को कम करने ये पूरी तरह से समाप्त करने के लिए हस्तक्षेप करता है। इस हस्तक्षेप का उद्देश्य, इस हस्तक्षेप का उद्देश्य घरेलू देश को लाभ पहुंचाना होता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि स्वच्छ तैरती प्रणाली में कुछ सीमा तक लोचशीलता के साथ साथ कुछ सीमा तक लोचशीलता के साथ विनिमय दर में स्थिरता प्राप्त हो जाती है, जबकि इसके विपरीत गंदी तैरती प्रणाली में विनिमय दर में लोचशीलता नहीं होती है।
तो इस पूरे अध्याय में आपने देखा कि किस प्रकार विदेशी विनिमय दरें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के सुचारू संचालन के लिए, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की दशाओं को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण होती हैं। स्थिर विनिमय के साथ साथ हमने लोचशील विनिमय दर का अध्ययन किया। स्थिर विनिमय दर क्या है, किस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर इसका अनुकूल या प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, कितनी महत्वपूर्ण है, क्यों अपनाया जाना चाहिए, इन सभी पर हमने विस्तार से अध्ययन किया। लोचशील विनिमय दर के बारे में हमने जाना, किस प्रकार से विनिमय दरों में उच्चावचन आता है, क्यों आता है, क्या कारण होते हैं और क्या इसका प्रभाव अर्थव्यवस्था पर पड़ता है। स्थिर विनिमय दर की अपेक्षा लोचशील विनिमय दर क्या सही है, क्यों सही है, किस तरह से इनको नियंत्रित किया जाए, इन सभी विषयों पर हमने काफी विस्तार से अध्ययन किया। कुल मिलाकर भुगतान संतुलन से के साथ साथ जो जुड़ी हुई दशाएँ होती है विनिमय दर की, उनके बारे में हमने काफी विस्तार से जाना। इस पूरे विषय में हमने व्यष्टिगत अर्थशास्त्र और समष्टिगत अर्थशास्त्र के अंतर्गत अलग-अलग बिंदुओं पर अलग-अलग विषयों पर चर्चा की। व्यष्टिगत अर्थशास्त्र क्या है ये हमने देखा, अर्थशास्त्र के कौन-कौन से विषय व्यष्टिगत अर्थशास्त्र के अंतर्गत शामिल होते हैं और कौन-कौन से विषय समष्टिगत अर्थशास्त्र के अंतर्गत शामिल होते हैं, इन सभी पहलुओं पर हमने विस्तार से चर्चा की। तो कुल मिलाकर इस पूरे विषय में हम अर्थशास्त्र से संबंधित जो क्रियाएं हैं, देश की अर्थव्यवस्था से संबंधित जो क्रियाएं हैं, उनके बारे में काफ़ी कुछ हमने जाना।